हेलो फ्रेंड्स, बायोलोजी मैगनिफेड में ते तुम्से खूब खूब स्वागते, और्गैनिजम्स एंड एन्वार्मेंट फर्स्ट या टॉपिक मदला ता लास्ट पॉइंट अपला लास्ट पॉइंट अहला है एन्वार्मेंटल इशूज ते चवरती बरेश्य पाठंतर कराएचे, बस ते ओड़ो पाठंतर कराएचे, काई काई कराएचे, ते सग्या गुष्टी मीत संगना रहेचो, व्यवस्तित लग्ष द्या, एंड परेंट वीडियो बगा आणि हैचे माक स्क्योर करा, आणि वीडियो जर तुम्हाला व्यवस्तित समझला सर्या इंपोर्टन्ट असताथ, नेसेसरी असताथ, ते चा मदे पन जस्तिस जस्त काया वाप परले जाताथ, पेस्टिसाइड्स वाप परले जाताथ, पेस्ट कीवाई इंसेक्ट काई करने साथी, कंट्रोल करने साथी, मते एंवार्मेंटल प्रोब्लेम्स कॉस करताथ, मते एं फक्त काया है बावनों 50% स्प्रे काया करतो हो टार्गेट ला हिट करतो हो मैझे जब अपले आला जाप इंसेक्ट साथी मा राएचे ते स्प्रे कर राएचे तेच्छा मदले फक्त 15 टकेस तेच्छा सथी वाप परले जाता बाकी तुम्छे 85% का होना रे संगा प्रोब्लेम क्रियेट करें हाम करना रे तरही गोष्ट आहे ता फूड ऑर्गनाइजेशन फूड एंड अग्रिकल्चर ऑर्गनाइजेशन है जे तुम्छी संउस्ता है तीचा जो रिपोर्ट है 2000 साली आला तर त्यांसों काया मनना है त्यावरी तर स्वाइल हां मेजर मे प्रोब्लेम आहे और अपलेलाम है ते कि ही गोष्ट लक्षट अठेवाची पेस्टिसेड सेथे ताप चा 5 सेंटिमीटर चा लेयर में इसकाया होतास तल जस्ती जस्त दिस्ता तेचे रेसिडियूस तर इन जनरल फैक्ट आहे तम हत्वाचा गोष्टी बगया चे पेस्ट डिग्रेडेबल मंझे वेरी स्लो रेट नी खूब कमी दिउसानी किवा खूब उशिरा हे डिग्रेड होताथ बड़ खूब वर्शर तेला लागताथ आनि महनते ना नौन बायो डिग्रेडेबल महताथ तमा यह यह ची प्रोपर्टी बगा तुम्हाला यह एक दोन कंसेप बायो अक्योमिलेशन आनी बायो मैगनिफिकेशन तोसे एक प्रोपर्टै लिपफिलिक मझे लिपओ मझे लिपए लिपीड में फै। वह क masturb है कि बॉड्य touching आहि माधि pok मदे डिपोजिशन ओप पेस्टिशेड इन फैटी टिशूज ओगनिजम चा फैटी टिशूज मदे पेस्टिशेड चा डिपोजिशन होनों मंझे तुमचा काया है बायो एक्युमिलेशन ही डेफिनेशन पाठच कराया ची ही विचारली जाओ शकते तैचन अंतर जसा आपन वाडट इनक्रीज गुंसेंट्रेशन ओप पेस्टिशेड इन फैटी टॉप मेमबर्ज ऑफुर्चेन चा वर्चा मेंबर्ज मदे काया होतों यचा कॉंसेंट्रेशन पेस्टिशेडच वाड़ जाता नि तला मनेचा बायो मागनिफाइ मागनिफाइ होनों जास्ती जास् थी फ़र्म मदे तीन प्लास्टिक लेर काया था टाकाया था था लेके निज़ीबल लाइट आनी इंफ्राड रेडियो वज मदे ते विजिबल लाइट तर अपलेला मेटे फोटो सिंतेसी सटी उस होते त्याचा काई विशे ने तीक है त्रास दाइक नसते अथा यूवी रेडियेशन मदले पन हांफुल यूवी रेडियेशन काई करतात also layer अपला काई करतो अपसरप कुरत हो नी तो ओजन लेयर कुट आए बाद नो स्ट्राटो स्पीयर मदे ट्रोपो स्पीर मदे पनए ozon तो वेगड़ा है मेन ओजोन लेयर जो आहे तो अपला खुटा है स्ट्राटो स्पीर मदे तरही लक्ष्ट ठेवा येचा वर्ती प्रश्णा है आता इन्फ्रा-रेड रेज एन रेडियो वेवज रेज यहांच, सा यहांच, हम सबने मेंने कारेडी bang Phillip मिन वागी वहें ऐले लुनेकर रहा है जिले दाभिक दनार और खीवाभक हंगे मिलकित तुराव यहांच, यहांच legit छिताती हर्छ यहांच मुलाजी करुजिघ व। यहांच जिव को फूंट स मुसेनल पूर्द सेल पूर्चा पूयंट रहना अरे पूर्चा पूयंट बंधवान कहका थ Indust PPE looks jsub लॉंग वेवज मदे आतार हां अर्थ सर पेश है ये चाहरों पुना काय होना रे बैक रिफलेक्टेड जाना रे पाटी माग जाना रे को तुमची वेवज पन ये इथत जातात याचा पुड़ जात नाहित मजे है ये तातर हीटिं के अपल्ड हीले आ सत्ता हीट प्रोडिूस करता हां घ्रिटिंग इफेक्ट अचव प्रकारि काय हो ताफ ग्रीन हाउस एफेक्ट या ब्रीवा घ्लास देवले तक ग्लास मजे काया ज़ता फक्ता अटम आशाला लाव करतें वेवज बाहर जालाा लाव कर किता नंशेप्ट हो तो हूंहा रिघर उखेटना की वञत्या खेए due to these blankets, blanket of gases, बरोबर तर यह सिंपली है, हर्थ चा सरफेस हीट होतो है, कशा मुढ यहां gases चा ब्लांकेट मुढ बस, ते मन जए है चा मदे तुम्छा ग्रीन हाउस इफेक्ट आहे, आता ग्रीन हाउस इफेक्ट है, तुम्छा कशा चा ग्लोबल वार्मिंग चा ग्लोबल वार् परटिकोलर कंट्री रिकहां सगा वाड़ना, तुम्छा कशा ग्रीन हाउस इफेक्ट कि माँ ग्रीन हाउस इफेक्ट ग्रीन हाउस गास्ट आहे, खूब मत आछे थीके, हेजर नस्ते तर आता चा ज़े अपले बर्ड श्वरी एर्थ ची टेंपरेच्वारेच्वारे थी क अटता जे ग्लोबल वॉर्मिंग होते है, जह उड़ी कई गरत ग्रस जी हुँ घिया ग्रें धर हर सेटमकी से फ्यवन खूदक यां, iam माता ग्रीन हाउस गैसेश पैकी कौन-कौन किती-किती परसेंट अही कुटले गैस तरी लक्षण ठेवाई चे कार्बन डाउकसेश फिप्तिनैन, CFC 19, मेथेन 15% नाइट्रोजर गैसेश आएट ते 6% अन्य अधर 1% फिप्तिन गैसेश अन्य अधर 1% यह दोन तरी तुम्ही ट्रैप जाले ले सगे भाहर पड़ना रहत बग किवा सिमेंट प्लांट्स मदून का होना रहत है, डिश्चार्ज होतात किवा रिलीज होतात, कुठ अट्मोस्पियर मदे अटा यह चतला जो CFC आहे, तो CFC जनरली कशा मदून सांगा, इंडस्ट्रियल अक्टिविटीज की वा रेफ्रिजिरेटर की वा एर कंडिशनर्स जी आहे, तेचा मदून का होता हा, CFC रिलीज होतात, अस्तो आता यह गलोबल वर्मिन मालों होता काई रहे है, गलोबल वर्मिंग चे इफेक्ट्स का है का यह चाहन होता आता एर्थ वर्ति आन ही लिविंग ऑर्गनिजम मेंद ₤ ह 대 van लचét है मेल्टिंग्लेशरज समल्ट होता है तुम्छे रफड़ के लिए सब्सक्राइब साथ CT समगी अब लर्वाइबर सिट वार्प की वाध नोडशीपक नितली वाउत होता है ते पूलाराइस क्याप मेल्ट होता है ते चना तर सी लेवल इंक्रीज होते है का रिसकी सी लेवल का इंक्रीज होते है तर या चमादे बगा पानेला कम जागा लगती है बांट वाल फ्यला जासता जागा लगती है त्या मुलlichkeit लेवल वाडते है तो लेवल वाडते है तर फिशक्सम्तekt में ठामनेला अनन तर लेवल औहे से लेवल वाडते है वेलेत्तर गदीची हेतने, बरो बरकुने, रेनफोल पाटन तुम्हाए होतु है, चेंज होतु है, तेचना अलतर एग्रिकेंस जी हेता, त ताब गाता सध्य सायक्लोंचा आलो, तुमाला महतेकी किती नुकसान होते है पिकान छा, सायक्लोन हरीकेंस हातो, तेचंए अलतर अ अठ़ा ला बगा एन्वर्मेंटल इशुज वर्ती तीन प्रशन विचारले सो कदि पने कादा पॉय्ट हो अक्ठ पॉइंट होई शकतो, फिक्स हसा एक अक्ठ टोपिक वर नहीं फक्त याज पॉयंट वर्ती एन्वर्मेंटल इशूज वर्ती फक्त तुम्हाला तीन प्रश इन्क्रीज इन् क्रॉप प्रोड्प्सट रहें डिस्ट्रक्षन होता है साइक्लोनज रिकें उन्हों क्रॉप्सक असनारे कारन नौट विचारें चुल कीचा है। बरकिने तिर ओप्शन नमबर D तैचा करेक्ट एंसर असना रे अता फुट्चा पॉइंट खूप असमात वाचा है तेचे वाती खूप सारे क्वेश्चन से उनगे ले ओजोन डिपलेशन इन्द स्ट्राटो स्पियर अपन बग इतला स्ट्राटो स्पियर मदे का आसतो तु मेन ओजोन लेयर चा नाही अपला तो काई करतो प्लांट आनि एनिमल्स ला हाम करतो मुनुन यहला आपन काय मुनतो बाड ओजोन मुनतो व्यावसित लग्षट्थेवाएचे ट्रोप स्पियर अनि जो स्ट्राटो स्पियर मदले तो काई करतो यूवी रेज एबसॉब करत अबर बरिकने मुनु यहला पन गुड ओजोन मुनतो वनी हाँ अपला मेन लेयर आहे स्ट्राटो स्पियर चा तर याचा वत्ये क्वेशन आहे काय बगातो ओजोन लेयर इन्द ट्रोप स्पियर इस डैश फोर अनिमल्स प्लांट्स अनिमल्स CET 2008 चा प्रशन है काय गुड ह स्ट्राटो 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 अनि इथा कुटला दिला है तुम्हाला प्रोपोस्पियर मादला मेज़ा हा सुदा ओप्शन कैंसल जाला गूड आनि हामफूला ताहा कसा है प्लाइन्ट आनि आनि मला हाम करतो मेज़े अप्शन नमबर बी त्याचा करेक्ट आनि से रसनारे ए सुदा तुम्हा एलिमिनेट होतो है अथा नेक्स्ट क्वेशन याचा वरतीचा है दो ओजोन ओप एट्मोस्पियर इन वीच दो ओजोन लेयर इस प्रेजेंट इस कॉल्ड आता याचा मदे आपन दोन बगिदले टो ओजोन ओजोन लेयर मतले इस प्रेजेंट कॉल्ड मकुटला लेयर आहे तो ए आई पी अम्टी दोनाजाचा ओदसा प्रिश्ना आयोनोस्पियर नाहीरे बायानों हातर सग्यात वर्ती अस्तो याचा कैसमनने मेसोस्पियर सुदने हाले लोवर आहे प्रोपोस्पियर जैच यहाला क कहरना है तेसे देपलिशन करने सथी तेप्रो अछच कोटी डीडेशन और्यो और्वरे शूड़ोल ने मेसोडवक स्वद आपक नेहीं आणि हाँ इहाँ इतकुण आछी रियक्ट होतो यूवीрах हाँ यूळी फो रियक्ट होतो त्यावीeri क्लोरीन एटम सेपरेट होतो कोन सेप्रेट होतो तुमचा क्लोरीन एटम काय करतो O3 जो आहे त्याचा मदे O3 चा ब्रेकडाउन करतो आणि O2 प्लस O नेसंट ओक्सिजन हा काय करतो तैयार करतो आणि है आचा ब्रेकडाउन करतो मैंजे इत्ता काय जला संगा तुमचे ओजन से डिप्लीशन जला ओजन मोलीकल ब्रेकडाउन जला बरोबटने तर हे सिंपली लग्षट ठेवाएचे क्लोरीन एटम क्लोरो फ्लोरो कार्बन मदला UV rays बरोबर रियाक्ट जले नंतर रिलीज उतनी तो येचा मदे डाइरेक्ली क्लोरीन एटम कारतो तुमचे ओजन ला डिप्लीट करतो तर हे लग्षट ठेवाएचे ब्यवस्तिद ओजन होल तुमाला महिते जस्ती जस्त ओजन तितला कमी जाला कुटा है अंटार्टिका मदे आहे तर आता ओब्यसली अता भरत आले बर्यापे की है इवन लास्ट येर लास तेचा रिपोर्ट आला है तर ओजन होल इंजन्डर लभशट ठेवा अता हे तेचा अगुदर मात्रो खूप होता ओजन ले 1985 चा दार मैंते शोद लगेला बर्योबर तर त्यावडी खूप होता ता हे चा मदे मॉंट्रियल प्रोटोकल मॉंट्रियल ही एक जागाई बर्योबर कैनेडा मद ले एक प्लेस है सिंपली आपले कर मुंबई दिल ली तर मॉंट्रियल तर ह्या मॉंट्रियल ठीका निकाई के ली ही साइन के ली गेली मौन्ट्रियल प्रोटोकल के वा मौन्ट्रियल ट्रीटी के वा प्रोटोकल आपन मुंदो ना करार तस है तर कशा सटी मग मौन्ट्रियल प्रोटोकल के वा मौन्ट्रियल ट्रीटी के लिगे लिए तर ओजोन डिप्लेटिंग सबस्टोंसेज जा है तर चामधे एक्चुली मे कीचा गुष्टी सब्सूडरी होते ता सी एपसीच चा इमिशन काई करने सटी कांट्रोल करने सटी कीवा कमी करने सटी है मॉन्ट्रियल प्रोटोकल कीवा मॉन्ट्रियल ट्रेटी साइनाउट के ली गेली तुमाला समझेल याचावर ती खुप सारे क्वेश्चन्स होते दोन आहेत आजुन आहेत तेचा आगुदर अपने एक पॉइंट रहेला याचो में देच हुआ अपला क्लोरो फ्लूरो कर्बन काया ओजोन काया होतो डिपलीट होतो ओजोन डिपलीट जाले मुलो यूविरो त्याला आपन कायम होन्तो बेसिकली याचा मदे बगा यूवि-ब यूवि-अ-ब असता तुम्ही गॉगल मदे बढ़ेस दबगता तर कॉर्णियस इंफ्लमेशन कुना मुला होतो यूवि-ब रेज मुनानी याला कायम अटले जातो प्लाननेस क्याटारैक्ट तुम्हाला ते विछ्चारला जाऊशक्त कदा जित स्नो ब्लाननेस क्या खतारैक्ट त कश्चा मुल होतो ये बादननों यूवि-ब अल्ट्रावाइलेट बी जारे जाहे त्या छा ते रोलामंमधे गेलायान अनंतर काय मुना रहे विच कैन लीड्स टू एन इंक्रिस्ट इंस्टिदंस अप स्कीन कैंसर नीट 2016 चा क्वेश्चन है अमोनिया, मिथेन, नाइट्रस ओक्साड अनी ओजोन अपन बगितले ओजोन असना रही है या गैसेस मुला ये जरी दोग काया असले बालानों ग्रेन हाउस गैसेस असले तर नेक्स्ट क्वेश्चन गिवात, एन इंटरनेशनल ट्रीटी नोन एज मॉंट्रियल प्रोटोकॉल वज साइन टू कंट्रोल इमिशन अप डैश, CET 2015 चा क्वेश्चन है, आताच आपन बगितले युवी रेजला कंट्रोल कराइचे का नहीं, ते यहुन ने खली, महनन जे सब्स्टंसेशं ओज्ओनला काई करता है, डिप्लीट करता है, त्याँ चेक्रेशन मनने बैश्चा इमिशन कमी करनेश ट्या है, त्यश्चन नंतर ओजओन, CFC ज साझन ऑक्शिजन, ऑक्शिजन चाका AI सम्बनने ओज़ोला प्रोटेक्ट करनेश अट कोना ऐमिशन कांट् पहलेदा एक शब्द लक्षत गया, forest, forest ला जाड कापुन टकली, ठीके, जी अल्रेडी ती एक forest होता ते कापुन टकली, काड़ुन टकली, deforest, deforestation, यहा सगया word छा, formation वरतीस तुमाला एचे, definition प्रलक्ष अट्थे बैस, deforestation मैं जाड जाड फोरेस्ट कट करून दिले, ठीके permanent removal or decrease or deterioration of forest and woodland, मैं जाड एक तर पूर्ण काई होतील, सगल जंगल तोडला जाएल, decrease मैं कमी केला जाएल, किवा deterioration मैं जाड नुखसान होता थोड़केर, मैं जाड अब्यूस आए कि ते कमीज होता तर, हे मैं जाड निगून गेली, लक्ष अठेवा, reforestation, बालन तुम्ही construction करता के नहीं, reconstruction हाँ वर्डवा परता के नहीं, एक building आहे, आणि माला ती building बान दाएची, तर मी काई महनें, construction चालो है, पौन ए खादी building पाड़ून तितर जर काई केले, construction चालो है, तर आपन काई महनें, reconstruction, ते चावरून तुम चलाग शात रहेल, मैं forestation, forest आहे, that's a reforestation, आपन परत तितर करतो है, restoring a forest that once existed, already तितर forest होता, क्यों हाँ काया है, आत्ता सुधा आहे, त्यासा आपन restoring करतो है, मैं डिपलीशन पसुन ताला वादसा होतो है, मैं जे आहे, reforestation, next आहे, a forestation, a मैं जे काया है, बगाता, ये चा मदे बगा, ये चा मदे byword तर लक्षत रहना प्लें, plantation on barren and unexploited land, जी लेंड वापरली नाही, कि बगान आहे, जिता आता परें, तक है जाड़ा नोती, त्याचा वर्ती जाड़ा लाउना, मैं जे और forestation, तर ये तीनी गोश्टी रक्षत रहना, और forestation वर्ती प्रश्न ये उन गेले, ये दोगान वर्ती हो शकतो, कदा प्रोटेक्शन आवार्ड जो आहे, अम्रुता देवीचा अंडर नावार नी दिला जातो, ते, case study जा दोन आहे, विश्ण विजमाती चे एक आहे, तुम्चे चिपको मुमेंटे काहे, तेचा वर्तो तुम ही वाचा है, तेचा वर्त्चा में प्रिश्न होमवर्क साथी द अवर्मेंट ला, हाँ डे आसतो, तुरा ता पणि याचे वर्चे क्विश्चन्स भगुयात, काय बगा, अफोरेस्टेशन इज, CET 2017 चा क्विश्चन आहे, अफोरेस्टेशन, रिस्टोरिंग अफोरेस्ट होता करे, माँ रिफोरेस्टेशन होता, नावा अप्रमाने, Plantation in Barren Land, Cultivation Under Agriculture, याचा तर कही सम्मनने, हाँ डाइरेक्ट इलिमिनेट होता है, जूम कल्टिवेशन चा अपने चमदे काही सम्मनन देतने, Plantation in Barren Rock, माजे अफोरेस्टेशन होता, लास्ट तरम, ठीक है, तर रिफोरेस्टेशन आनी, डीफोरेस्टेशन व्यवास्तित करू अनि आच्छा वीडियो जर तुम्हाला समझला सेल, ओर्गेनिजम सेने अन्वार्मेंट चे सगे डाउट्स तुम्चे क्लियर जाले अस्तिल, तर आपले चानल ला जास्ती जास्त शेयर करा, लाइक करा, सब्सक्राइब करानी, बेल आइकोन प्रेस करा मित्रान्नू, थैं है झाले जाले चे करा दे करा दुम्हाँ